Welcome back to our channel. हम लोगों ने अपने चैनल के ऊपर hindi_gk की प्रेपरेशन भी आप लोगों के लिए स्टार्ट कर दी है। Hindi grammar के टॉप एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम आप लोगों के लिए लेकर आएंगे और आज के इस वीडियो में हम लोगों ने इंक्लूड की है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, और हमने जो टॉप एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है वही इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। जिसकी कल्पना न की जा सके उसको क्या कहते हैं? अकल्पनीय। हाथी को हाँकने वाला लोहे का हुक, तो हाथी को हाँकने वाले लोहे के हुक को हम लोग बोलते हैं अंकुश। आगे का विचार रखने वाला, जो आगे की सोचता है उसको हम लोग बोलते हैं अग्रसोची। जिसके पास कुछ ना हो उसको हम लोग बोलते हैं अकिंचन, जिसके पास कुछ ना हो। जिसने अपना ऋण चुका दिया है, किसी ने लोन लिया है, अपना ऋण चुका दिया है, तो हम उसको बोलते हैं उऋण। जिस भूमि में कुछ भी पैदा न होता हो तो ऐसी भूमि को बोलते हैं उत्सर, और जिस भूमि में बहुत कुछ पैदा होता हो तो ऐसी भूमि को हम लोग बोलते हैं उर्वर। जो आलोचना के योग्य हो तो इसको हम लोग बोलते हैं आलोच्य। जिसके समान कोई दूसरा ना हो तो ऐसे को हम लोग बोलते हैं अद्वितीय। जो बूढ़ा ना हो अजर। आप कौन से कॉम्पिटेटिव टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और Hindi grammar में कौन से टॉपिक के ऊपर आप लोग नोट्स चाहती हैं ये भी बताएं। जो कुछ नहीं जानता हो अज्ञ। जो स्त्री जिसका पति परदेश से लौटा हो तो ऐसी स्त्री को हम लोग बोलते हैं आगत पतिका। ऐसी स्त्री जिसका पति परदेश से लौटा हो आगत पतिका। सौ वर्ष का समय, तो सौ वर्ष के समय को हम लोग बोलते हैं शताब्दी। शत्रु का नाश करने वाला, शत्रु के नाश करने वाले व्यक्ति को बोलते हैं शत्रुघ्न। शह कोने वाली आकृति, तो शह कोने वाली आकृति को हम लोग बोलते हैं षटकोण। छह छह महीने के बाद होने वाला, तो सिक्स सिक्स मंथ्स के बाद होने वाले को हम लोग बोलते हैं षाणमासिक। व्याकरण जाने वाला, जिस व्यक्ति को व्याकरण का अच्छा नॉलेज हो, जो व्याकरणविद हो, ऐसे व्यक्ति को हम लोग बोलते हैं वैयाकरण। जिसकी कल्पना न की जा सके, कल्पनातीत, यानी जो कल्पना से परे है, जिसकी कल्पना न की जा सके, कल्पनातीत। जो कठिनाई से पचे, ऐसा खाना जो कठिनाई से पचे, जैसे डोसा नूडल कठिनाई से पचे, तो ऐसे खाने को हम लोग बोलते हैं गरिष्ठ। कम खर्च करने वाला, मितव्ययी, जो कम खर्च करता है मितव्ययी, अल्पव्ययी, ऐसे व्यक्ति को हम लोग बोलते हैं मितव्ययी।